दोस्तों, वंदे मातरम। Vijay Deverakonda का एटीट्यूड कहीं ना कहीं लाइगर के कलेक्शन के ऊपर अब भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। एक समय था जब उन्होंने कहा था कि लाइगर 200 करोड़ करने वाली, तो ऐसे में अब लोग उनको उन्हीं की बात याद दिलाकर ट्रोल कर रहे हैं। लेकिन बस बात इतनी नहीं है, ट्रोल सिर्फ उनको ही नहीं किया जा रहा बल्कि ट्रोल उनकी मूवी को भी किया जा रहा है, जिसको कि देखकर लोगों ने अपना सर पकड़ लिया है। मतलब लोग माइक टाइसन के लिए दुआएं कर रहे हैं कि यार टाइसन भाई ये क्या कर लिया तुमने। सीधी सी बात है, लोग अपना पैसा खर्च करके अगर मूवी देखने पहुंच रहे हैं और उनको बुरी लग रही है तो आप उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो चुपचाप जाकर आ जाएंगे, है ना? ऐसा संभव नहीं। और अगर आपको, जैसा कि मैंने एक वीडियो सुना तो उसमें लड़का बोल रहा था कि अगर तुमको लाइगर देखने जाना है तो तुम किसी दोस्त को मत बताओ, किसी परिवार वाले को मत बताओ, चुपचाप जाओ थिएटर में बिना किसी को बताए देखो मूवी और वापस घर आ जाओ और किसी को मत बताओ तुमने लाइगर देखी। क्योंकि अगर तुम किसी को बता के अपने साथ मूवी दिखाने लेके गए तो वो वहाँ पे भी तुमको मारेगा, घर आके भी तुमको मारेगा और अगले दिन भी तुमको मारेगा, क्योंकि वो इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका होगा ना कि वो तुमको बिल्कुल भी एंटरटेन कर नहीं पाएगा। तो इसलिए लाइगर को बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग का शिकार होना पड़ रहा है। हिंदी पट्टी से जो कलेक्शन निकल कर आया है वो वैसे भी Karan Johar के लिए किसी झटके से कम नहीं है। दो, एक से दो करोड़ का कुछ कलेक्शन निकल कर सामने आया है हिंदी पट्टी से और इसके ज़्यादा कुछ भी नहीं आया है पहले दिन का जिसका कलेक्शन था। तो ऐसे में ये Karan Johar के लिए वाकई में एक बहुत बड़ा झटका है। हाँ, तेलुगु इंडस्ट्री से इसको बहुत अच्छा कलेक्शन देखने को मिला पहले दिन, करीब बीस बाईस करोड़ रुपए का, लेकिन नेगेटिव रिव्यूज़ वहाँ से ही बदस्तूर आ ही रहे हैं। वहाँ के लोगों का भी कहना है कि भाई Vijay Deverakonda ने बॉलीवुड में जाके बहुत बड़ी गलती कर दी है। और ये साफ तौर पर मैं एक और चीज़ बता दूं आपको कि साउथ के लिए, साउथ में बॉलीवुड के लिए दरवाजे अब बंद ही होने के कगार पर हैं, क्योंकि साउथ में जो लोग मूवी रिलीज़ कर रहे हैं हिंदी वाली, उन सभी को भी एक चीज़ समझ में आ चुकी है कि बॉलीवुड में जो मूवीज़ बन रही है भाई साहब वो साउथ में नहीं चल रही। कई सारे एलिमेंट्स होते हैं, जैसे कि इस मूवी के साथ Karan Johar का नाम जुड़ा हुआ था और पब्लिक के जो रिएक्शन सोशल मीडिया पर सामने आ रहे थे उसमें सभी का यही कहना था कि हम लोग इस मूवी को बॉयकॉट करेंगे। पब्लिक जो कह रही थी इस चीज़ को लेकर हम इस मूवी को प्रमोट नहीं कर सकते बिल्कुल भी, हम तो इसको बॉयकॉट करेंगे। लेकिन जो लोग इस मूवी को देखने गए भी और उनका जो रिएक्शन निकल कर सामने आया ना, वो रिएक्शन मुझे लगता है कि अब काफ़ी काफ़ी हो चुका है इस चीज़ को देखते हुए कि किस तरीके का कलेक्शन इसके सामने आया है, क्योंकि मूवी लोगों को पसंद नहीं आई और अब इसके ऊपर जो मीम्स शेयर हो रहे हैं, हम इस वीडियो में सिर्फ उन मीम्स के बारे में बात करने वाले हैं। उसके पहले जरा जान लेते हैं क्या कुछ कहा था Vijay Deverakonda ने, थोड़ी सी भूमिका ही बन जाएगी और फिर उसके बाद हम मीम्स की तरफ चलेंगे। Vijay Deverakonda की फिल्म लाइगर ने उम्मीद से कम प्रदर्शन किया है। बॉक्स ऑफिस पर इसकी ओपनिंग कुछ खास नहीं रही, वहीं क्रिटिक्स और लोगों से भी इसे कुछ खास रिव्यूज नहीं मिले। इन सब के बीच में Vijay Deverakonda का पुराना ट्वीट वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने कहा था कि फिल्म थिएटर्स में 200 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करेगी। दरअसल एक पोस्ट था, फिल्म को डायरेक्ट ओटीटी पर रिलीज करने के लिए 200 करोड़ रुपए का ऑफर मिला है, जिसे ठुकरा दिया गया था। और अब फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर खराब रिस्पॉन्स देखकर लोग Vijay Deverakonda को ओवर कॉन्फिडेंट बताकर ट्रोल कर रहे हैं। दरअसल फिल्म लाइगर का बॉक्स ऑफिस पर आंकड़े कुछ खास नहीं है। बताया जा रहा है कि फिल्म को जबरदस्त ओपनिंग तो मिली, लेकिन बाद में रफ्तार धीमी पड़ गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म ने पहले दिन कुल 21 से 23 करोड़ रुपए की कमाई करी है। फिल्म देखने हिंदी दर्शकों को तो कुछ खास भीड़ जुटी ही नहीं है। वहीं अब Vijay Deverakonda का एक ट्वीट भी वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने कहा था कि फिल्म थिएटर्स में 200 करोड़ से ज़्यादा की कमाई करेगी। रिपोर्ट्स थी कि लाइगर को डायरेक्ट ओटीटी पर हर भाषा में रिलीज करने के लिए 200 करोड़ रुपए ऑफर हुए थे, मेकर्स ने ऑफर ठुकरा दिया था। विजय ने इस रिपोर्ट को ट्वीट करते हुए लिखा था कि ये बहुत कम है, मैं थिएटर्स में और ज़्यादा करूंगा। और अब विजय का पुराना ट्वीट वायरल हो चुका है और उसमें लोगों ने उनको ओवर कॉन्फिडेंट बताया है। मूवी क्रिटिक तरण आदर्श ने ट्वीट किया कि लाइगर उम्मीदों पर खरी नहीं उतरी, टैलेंट, रिसोर्स और मौके की एकदम बर्बादी है। Vijay Deverakonda हिंदी फिल्मों में इससे बेहतर लॉन्च के योग्य थे। उन्हें फिल्म को डेढ़ स्टार देते हुए भी देखा गया। मतलब ये मूवी के लिए एक बहुत बड़ी बेइज्जती से कम और कुछ भी नहीं। वहीं बात करें और भी कुछ चीज़ों की तो Puri Jagannadh द्वारा निर्देशित बहुप्रतीक्षित फिल्म लाइगर सिनेमाघरों में मतलब मुंह के बल जाके गिरी। उस फिल्म से साउथ सुपरस्टार Vijay Deverakonda बॉलीवुड में घुस तो गए, लेकिन अब पता नहीं वो कहाँ तक पहुँच पाएंगे। जो दर्शक हैं वो इस बहुप्रचारित फिल्म का काफ़ी समय से इंतजार कर रहे थे, ये बहुत अच्छा ही बात है, लेकिन हाँ आज की डेट में अब वो सर भी अपना पीट रहे हैं। अब जबकि ये फिल्म रिलीज हो चुकी थी तो सोशल मीडिया पर फैंस का इसके प्रति गुस्सा देखने के लिए मिल रहा है। पैन इंडिया लेवल पर रिलीज हुई लाइगर जहां कुछ दर्शकों को कमाल की लगी है, तो वहीं कुछ को ये फिल्म बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। इतना ही नहीं, विजय और अनन्या की जोड़ी भी दर्शकों को कोई खास पसंद नहीं आई। ऐसे में अब जबकि फिल्म को लेकर कई सारे मीम्स ही बनाए जा रहे हैं, तो इसमें यूजर्स लाइगर को फ्लॉप बताने के साथ साथ Karan Johar को भी ट्रोल कर रहे हैं। लाइगर के रिलीज होते ही दर्शकों ने इसको लेकर अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं सोशल मीडिया पर साझा करनी शुरू कर दी। जहां कुछ दर्शकों को विजय के लुक्स और उनके फाइट सीक्वेंस फिल्म में भा रही हैं, तो वहीं कई ऐसे भी हैं जिन्हें फिल्म की कहानी में बिल्कुल भी नयापन नहीं लगा। ऐसे में दर्शक सोशल मीडिया पर फिल्म की कहानी और विजय अनन्या की जोड़ी का खूब मजाक बना रहे हैं। इसके साथ ही बॉयकॉट बॉलीवुड भी सोशल मीडिया यूजर्स के निशाने पर है। मतलब कई सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर सोशल मीडिया पर इकट्ठी निकल कर सामने आ गई हैं और यही चीज़ें हैं जो कि अब पब्लिक के लिए एक ताकत की तरह भी निकल कर सामने आई। क्योंकि देखिए बॉलीवुड ने जिस तरीके से पब्लिक को एकदम दोयम दर्जे का बना के मतलब दिखाया था, प्रेजेंट किया था कि यार देखो आ, आपको जो करना है करो, हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इस टाइप की कुछ बातें उन लोगों ने कही थी। वही सब बातें हैं जो कि देखिए अब जिस तरीके से सामने आई है ना, वही चीज़ें इन लोगों को भारी पड़ने वाली हैं। इसमें पब्लिक का कोई दोष मुझे तो नहीं दिखाई पड़ता, क्योंकि देखिए पब्लिक तो वही कर रही है जो उसके जिसके लिए वो जानी जाती है, मानी जाती है। अब अगर आपको कोई परेशानी हो रही तो इसमें क्या कर सकता है। तो ये हम तो ज़्यादा समय वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करते, हम सीधे चलते हैं स्क्रीन की तरफ और ज़रा देख लेते हैं किस तरह के मीम्स जो हैं जो कि शेयर हो रहे हैं। सबसे पहले तो यही देखिए, पुष्पा भी जाके बोल रहा है भैया मैं देखेगा नहीं। इसके आगे ये देखिए, देख रहा है ना विनोद, कैसे साउथ इंडियन मूवी स्टार को लेकर उर्दू वुड को बचाने की कोशिश हो रही है। ये ढाल भी अब खत्म होने वाली है, इट्स ओवर, अब लोग इसको भी समझ चुके हैं। राकेश अरोड़ा ने लिखा है कि करवा ली बेइज्जती, public to Vijay Deverakonda and Ananya Panday after watching Bakwaas Liger, करवा ली बेइज्जती। देसी छोरा लिखते हैं कि people's advice to Vijay Deverakonda after wasting rupees three hundred, acting तो सीख लेता है यार। इसके आगे एक और ट्वीट में लिखा, अनिब्बी in theatre after wasting rupees three hundred on this movie, मुझे घर जाना है। अगले ट्वीट में अभिनव लिखते हैं कि this very the very first reaction of audience in theatre while wasting rupees three hundred, भाई पचास एक्स्ट्रा ले ले, मैं जो यहाँ पर आया हूँ, बाकी आप तो जानते ही हैं इन भाई साहब ने क्या कुछ कहा था इस वीडियो में। ब्रूस वेन लिखते हैं, boycott Liger movie gang after seeing Karan Johar post, अपने हाथों में हथियार ले लो।
Karan Johar right now, Karan Johar की कुछ ऐसी हालत है, वो सही बात है भाई, मतलब कितना दुख है भाई जीवन में, कितना दुख है। ब्रूस वेन ने लिखा है कि when people coming out of the theatre after watching Liger and looking up for Ananya Pandey Vijay Deverakonda, जिंदा पकड़ना है इनको, जिंदा। डॉक्टर शाह लिखते हैं, arrogant anaconda stay away from boycott Bollywood forever, they will sink South as well. Ananya में बहुत स्ट्रगल किया है, audience true, you in acting और in watching, मतलब तुमने एक्टिंग में करी और हमने देखने में करी है। न्यूज़ निंजा ने लिखा है कि everybody is a disaster in Liger, Liger review. A movie journalist in Hyderabad was asking first your viewers how was Ananya Panday. One viewer said छी, that sums up the problem with Bollywood. मतलब कि Ananya Pandey is not a heroine material. Puri Jagannadh failed to utilize the opportunity. Vijay Deverakonda excellence uh, excelled with his performance. A disaster reports all over Liger. मतलब ये वाकई में एक बहुत बुरा हुआ है इस मूवी के साथ। इसमें देखिए, this is what happened with Hollywood after few days. Pushpa झुकेगा नहीं, रॉकी रुकेगा नहीं और बॉलीवुड अब दिखेगा नहीं, यही होने वाला है बाबू। ये भी लिखते हैं कि condition of Karan Johar right now, Karan Johar की कंडीशन कुछ ऐसी है, छुप के खड़े हुए हैं कोने में कि कहीं कोई देख ना ले, पैसे जो मांग लेगा दोबारा। अगले ट्वीट में लिखा है कि who all want to eat coconut chutney today, coconut is more useful than Karan Johar. यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या कुछ किया जा रहा है, अब भी मजा आएगा ना बीड़ू। नारद ने लिखा है कि Liger reviews movie is horrible and it's like Hindi movie dubbed in Telugu. First thirty minutes direction Jagannadh, rest direction Karan Johar. Thanks to Karan Johar now people don't even had to trend boycott Liger. The Liger review is a tight slap on the face of arrogant Vijay Deverakonda. लो, ये बच्चे का रिएक्शन साफ तौर पर बता रहा है क्या रिएक्शन आया इस मूवी को लेकर। मतलब इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि आप, मतलब क्या बोलूँ मैं, खैर खैर अब सीधी सी बात यह है कि भैया Liger Movie को बॉयकॉट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि बंटा धार हो गया। आपका इस बारे में क्या कहना है भैया, कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।